Hello friends, good morning. आप लोगों का मेरे vlog में आप बहुत बहुत स्वागत है। और आज है नवमी, नवमी के दिन आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज नवमी है तो कन्या पूजन करना है, तो मैं तो करूँगी नहीं, तो देखते हैं मेरे घर में नवमी का कन्या पूजन कैसे होगा। आप लोग vlog में बने रहिए। आज मैंने वेयर की है ये वाली साड़ी, तो मैं कैसी लग रही हूँ कमेंट में भी बताइएगा और vlog को पूरा देखिए।
तो यहाँ पे मैं सबको मतलब बता रही हूँ कि क्या कैसा है और कौन सा सामान कहाँ पे रखा हुआ है, तो वही सब मैं इन लोगों को बता रही हूँ। और अपने हाथ से जो काम करते हैं ना, मतलब वो बहुत आसानी तरीके से आप कर सकते हो, लेकिन जब आपको किसी को कुछ बताना हो तो उसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो इसीलिए फिर यहाँ पे मैं सब कुछ बता रही हूँ, क्योंकि मैंने सब पहले ही सारा सामान ला के रख दिया था, कन्या पूजन का भी और मतलब हवन का भी और जो मैंने भजन कराया था उसका भी। मतलब navratri जब स्टार्ट हुई थी ना, तब भी मैंने सब कुछ ला के घर पे रख दिया था। और मुझे तो ऐसा कुछ आइडिया है नहीं कि मतलब, अ, होगा कि नहीं होगा ये पूजा मेरे से, तो ये सब, अ, मतलब अपने आप ही वाला काम है, तो इसलिए ऐसा हो गया था। तो लेकिन तो फिर भी मेरी सासू माँ मेरे घर पे थी, तो उन्होंने मम्मी ने, अ, हवन कर दिया था बच्चों के साथ मिल के। मैंने सारा सामान उन लोगों को बता दिया, तो मम्मी ने ही हवन कर दिया और बच्चों ने मम्मी के साथ में मिल के बहुत अच्छे से कर दिया था। मैंने सोचा नहीं कि इस तरीके से भी हो जाएगा, मेरे को लगा कि इस बार होगा ही नहीं, क्योंकि अब ऐसा मतलब ग-, मतलब सिचुएशन ही पूरा चेंज हो गया था ना, तो मैं कुछ बोल ही नहीं पा रही थी, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन माता रानी चाहती है ना तो जो सब कुछ अपने आप अच्छे से हो जाता है। तो यहाँ पे हवन भी हो गया, मम्मी ने कर दिया, बच्चों ने कर दिया और इन लोगों को आज बहुत जल्दी मैंने उठा दिया था। तो मेरा आठ बजे तक, ऑलमोस्ट साढ़े आठ बजे तक कन्या पूजन भी हो गया था और हवन घर का पूजा पाठ भी हो गया था। तो यहाँ पे सारी कन्या आ गई थी। तो देखो यहाँ पे मैं मम्मी सबको आ, मतलब मैंने तो प्रसाद में कुछ भी नहीं बनाया था, सिर्फ यही उनके लिए ये कटोरी लाई थी और उनको बनाना डाल के और पैसा डाल के मम्मी कन्या का पैर छू के उन लोगों को दे दे रही है। मम्मी ने इतना कर दिया, बहुत ही हो गया। और सब कन्या आ गई थी और जितना मैंने बुलाया था ना उससे ज़्यादा ही कन्या आ गई थी। तो जो जो कन्या आना रहता है वो खुद ही आ जाती हैं। तो मैंने यहाँ पे भी मेरी पूजा सब अच्छे से हो गई और कन्या भी सब करके गई। तो यहाँ मैं मम्मी का छू रही हूँ पैर और मम्मी का पैर भी छू लिया और बच्चे भी मेरे जो नहा अपने घर का सारा काम फटाफट करके उन लोग चले गए कन्या पूजन के लिए, क्योंकि उन लोग कल से ही एक्साइटेड थे कि मम्मी मुझे कल अब मेरे को बुलाया जाएगा, कल मुझे बहुत जन के घर जाना है। तो उन लोगों ने अपना पर्स पूरा अपने मतलब, अ, हैंड कर लिया, अपना दोनों जन ने पर्स ले लिया और मेरी जेठानी की बेटी को लेके अब उन लोग पूरी सोसाइटी में घूमेंगे और उन लोगों का भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे ना मेरा ये ट्राईपोड टूट गया था, मैंने पहले भी बताया था ना, तो अब बहुत बुरी तरीके से टूट गया है, तो वही लेके मैं बैठी हूँ। और चाय अभी मैंने बनाई, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने चाय नहीं पी थी, तो अभी मैंने चाय बनाई। और रिद्धि सिद्धि ने तो कुछ खाया भी नहीं, उन लोग कल ही गई कन्या पूजन के लिए, तो वहीं पर खा लेंगी। और ये मैं ट्राईपोड और चाय लेके बैठी हूँ, तो ट्राईपोड को मैं देख रही हूँ कि कैसे किसी न किसी तरह से जुगाड़ कर रही हूँ। बाकी मैंने ऑनलाइन इसे मतलब बुक कर दिया है दूसरा मंगाने के लिए, अगर वो आ जाएगा तो तब तक नहीं आएगा तब तक क्या करना है, इसीलिए तो मैंने यहाँ पे इससे ही मतलब काम चला दिया है। और यहाँ हम लोग बैठ के चाय पी रहे हैं। और चाय पीने के बाद में अभी तो घर जैसे कि क्लीन मैंने रात को ही क्लीन करके रह हो जाता है ना, तो सुबह तो सिर्फ पूजा पाठ हुआ था, तो लेकिन तुरंत ही फिर हवन वगैरह हुआ था, तो सारा हवन का सामान वगैरह इन लोगों ने मतलब थोड़ा यहाँ वहाँ बिखर गया था, क्योंकि बच्चे ही हैं, सारा सामान उठा उठा के दे रहे थे, लेकिन तो फिर भी यहाँ वहाँ सामान हो गया था, तो वही सब। और यहाँ बेड पे देख सकते हैं आप लोग कि ये बेडरूम की सारी हालत किस तरीके से हो रखी है। तो अभी मैं हॉल में कुछ भी नहीं करूँगी, लेकिन बेडरूम को सब क्लीन कर देती हूँ। हॉल को मतलब दो तीन घंटे के बाद में वहाँ साफ़ करूँगी। और जो भी माता का जो सामान है वो तो कल उठेगा, क्योंकि आज गुरुवार है, नवमी का दिन है, तो गुरुवार के दिन है, तो गुरुवार के दिन ये सब फ़ोटो वगैरह उठेगा नहीं। तो ये जो गद्दा था मैंने इसका कवर धो दिया था, तो इसके कवर को मैं लगा रही हूँ कवर, और कवर लगा के इसे बेड में रख दूँगी, तो सारा जो कपड़ा है इसे भी आयरन कर दूँगी। मैंने सोचा ये सब कर लेती हूँ, तब तक मतलब पूजा हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाएगा, तो उसके बाद मैं घर को झाड़ू पोछा कर लूँगी। और बच्चे लोग तो मेरे चले गए हैं, बिज़ी हैं उन लोग, तब तक उन लोग आएंगे तब तक मेरा सारा काम भी निपट जाएगा। लेकिन आज जो सोचे रहो वो तो होता ही नहीं है। तो यहाँ मैं मतलब अपने सोचा कि मैंने आज कुछ काम नहीं करना है, क्योंकि मैंने खाना भी कुछ नहीं बनाया ना, तो मेरी जेठानी ने मुझे खाना बना के सब आज उनके यहाँ पे जो प्रसाद बना था तो वो उन्होंने सारा प्रसाद यहाँ भेज दिया था। मुझे और मेरी सास को ही खाना था, क्योंकि मेरे बच्चे तो बाहर ही खाएंगे। और तो उन्होंने ही मतलब डब्बा भर के मुझे भेज दिया था मेरी जेठानी ने। तो मुझे आज कुछ लंच वगैरह कुछ बनाना नहीं है, तो बस वही चाय पी के मैंने सोचा कि घर क्लीन कर लेते, जो कपड़े वगैरह हैं ये सबको कर लेती हूँ। तो यहाँ पे ये बेड वो खोल रही हैं मेरी सास, मतलब थोड़ा हेल्प कर रही है मेरी, और ये गद्दा मैं रख देती हूँ बेड के अंदर। तो स्टोरेज वाला बेड बनाने का फ़ायदा यही होता है कि काफ़ी ज़्यादा सामान आप ना अपने बेड में स्टोर करके रख सकते हैं। तो बेड में यहाँ पे ये दो गादी जो ये रखते हो ना, तो मैं इसी बेड में रख देती हूँ, जिससे कि अभी फिर कोई अगर अचानक आ गया या तो मेरी सासू माँ रहती हैं तो एक मतलब रिद्धि नीचे सो जाती हैं गद्दी लगा के, क्योंकि बेड पे तीनों जन नहीं आ पाएंगे, तो इसीलिए ये एक्स्ट्रा गद्दा बनवा के रख दिया है कि कभी मतलब यूज़ के लिए। और बाकी तो उन लोग अपने बेड पे ही सोती हैं।
तो यहाँ पे ना मतलब ये सब मैंने हटा दिया तो मैंने सोचा कि अभी तो वो सब करना नहीं है, तब तक ये बेड पे जो इतने सारे कपड़े पड़े हुए हैं धुल के तो ये सबको मैं सोची कि आयरन कर दूँ और आयरन करके रख दूँ। लेकिन मैंने ये सोचा कि आज कुछ काम नहीं है, ये कर लेते हैं, लेकिन अपना सोचा हुआ हुआ ही नहीं। मैं कपड़ा प्रेस कर ही रही थी, लेकिन वहाँ मेरी जेठानी का फ़ोन पे फ़ोन आ रहा था, ना मैं वीडियो ही शूट कर पा रही थी और ना ही <laughs> मतलब मेरे काम ही हो पा रहे थे। मैं अपना काम भी करती रहती हूँ, वीडियो भी मेरा चालू रहता है और साथ ही साथ मतलब मेरे दोनों काम हो जाते हैं। लेकिन यहाँ मेरे फ़ोन पे फ़ोन आ रहे हैं मतलब मेरे दोनों वाले फ़ोन पे फ़ोन पे फ़ोन आ रहे हैं। जहाँ मेरी कन्या गई है वहाँ पे भी मेरी जेठानी भी कन्या चाहिए था उन्हें भी, और बाकी सबको मतलब जो मेरे अड़ोस पड़ोस में हैं सभी को आज के दिन कन्या जल्दी मिलती नहीं है। और बाकी वैसे देखो तो आ, आपको पार्क में यहाँ वहाँ बिल्डिंग के नीचे मतलब हमेशा लड़कियाँ दिखेंगी, लेकिन कन्या पूजन करना रहेगा तो वहाँ आपको लड़कियाँ नहीं मिलेगी, क्योंकि सभी लोग सुबह से अपने घरों में बिज़ी रहती हैं। तो मैंने आधा ही कपड़ा आयरन किया था और आधा फिर मेरे को मतलब मेरा माइंड चेंज हो गया कि मैंने बोला मैं तो फ़ोन पे ही परेशान हूँ, अब मैं कपड़ा आयरन करूँगी नहीं। लेकिन जो कर दिया था तो मैंने सोचा वो भी यहाँ बेड पे रह के बिगड़ जाएगा, तो मैं कपाट में लगा दे रही हूँ। जब मैं कपाट में आ गई लगाने के लिए तो मेरे हस्बैंड ने मतलब अब भी मैंने कुछ दिन पहले ही आप लोगों के साथ में वीडियो शूट किया था ना, मैंने अपनी ये अलमारी बनाई थी पूरी। तो मैंने जब अलमारी खोली तो देखी पूरी अलमारी मतलब पूरी बिखरी पड़ी हुई थी। तो मेरा एकदम मूड ख़राब हो गया कि मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कैसे रखूँ। और जब एडजस्ट करके रखो और बहुत बना के रखो और थोड़ा सा भी बिगड़ जाता है ना तो बहुत गुस्सा आता है। तो वही हो रहा था मेरे साथ में। और यहाँ मैंने काम भी नहीं कर पाई और मतलब कल पूरा दिन मैं फ्री थी, मैंने कल कुछ भी मतलब काम नहीं किया। तो मैंने सोचा कि ये जो मेरे थोड़े बहुत ऊपर के काम थोड़े मोड़े यहाँ वहाँ जो बिखरे हुए हैं बस वही मैं आज करूँगी और बाकी मेरे सारा काम मतलब आज कुछ भी नहीं करूँगी। और बच्चों की आज छुट्टी भी थी रामनवमी की, तो इसीलिए मैंने सोचा कि आज कुछ नहीं करेंगे। लेकिन नहीं करने का चक्कर में मतलब काफ़ी ज़्यादा काम भी हो गया था। और यहाँ मैं अलमारी बना रही हूँ क्योंकि मेरा मूड एकदम ख़राब हो गया। मैंने कितने अच्छे तरीके से उस दिन अलमारी बनाई थी और अलमारी cleaning वाली वीडियो आप लोगों ने नहीं देखी तो प्लीज़ देख लीजिएगा। और वो वीडियो में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, तो उसी तरीके से प्यार सपोर्ट मेरे चैनल पे बनाए रखिए। और फिर यहाँ पे आ गई मैं किचन में, वहाँ बेडरूम का सारा काम करके तो किचन में आ गई हूँ। यहाँ पे चाय बना रही थी क्योंकि आज मेरी जेठानी को गैस चालू करना नहीं है। और ये सारा टिफ़िन आप लोग देख रहे हैं ना वहाँ पे, तो ये सारा मतलब टिफ़िन वही खाना मेरी जेठानी ने दे दिया था। और काम करते करते पता है अभी मतलब काम करते करते क्या मतलब कुछ भी नहीं करते करते बोल सकते हैं कि कुछ भी नहीं करते करते मुझे बारह बज गए थे। तो दोपहर का ये बारह साढ़े बारह बजे का टाइम है और मेरी मतलब एक खाना निकाल रही हूँ मेरी सास के लिए।
और तीन मतलब उन्होंने तीन जैसे सब्ज़ी बनाई थी, एक चना मसाला बनाया था और एक आलू फ्लावर की सब्ज़ी बनाई थी और एक उड़द की दाल बनाई थी। तो सारा खाना उन्होंने बना के दे दिया था और काफ़ी ज़्यादा खाना दे दिया था तो शाम तक हम लोगों का खाना चला। हम मैंने कल पूरा दिन खाना ही नहीं बनाया। तो इतना सारा टिफ़िन उन्होंने बना के दे दिया था और मैंने चाय भी बना के उनको भिजवा दिया था, क्योंकि आज उनको पानी नहीं पीना है, कन्या पूजन उन्होंने कर लिया था तो उसके बाद मैंने उनके लिए चाय बना के भेज दिया था। और यहाँ पे कुछ भी नहीं बनाने के बावजूद भी किचन में इतने सारे बर्तन हो गए थे धोने के लिए। और जब कुछ काम ना करो ना तो काम अपने आप घर में निकलते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए इतने सारे बर्तन निकल गए थे, कुछ ना मैंने सुबह से बनाया है, ना कुछ मतलब खिलाया है किसी को, बस ये वही वैसा बर्तन है। मतलब समझो अनयूज़ मतलब ऐसी वेस्टेज करने के लिए। तो सारा क्योंकि अभी बच्चे लोग जो खाना जहाँ खा रहे थे ना, वहाँ से प्लेट ला ला के, ला ला के घर पे रख दे रहे थे। तो वही सब प्लेट है और बाकी घर का कोई भी बर्तन है नहीं ये। तो उन लोगों का बर्तन ये सब खाली करके मुझे उन लोगों को देना भी है ना। तो सिंक में से सारा कचरा मैंने निकाल के थैली में करके मैंने रख दिया है और सारा बर्तन यहाँ पे मैं धो लूँगी। तो ये सब करते करते ना काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया था मतलब एक बज गए थे। तो एक बज गए थे तो मैंने सोचा कि अब मैं पोछा लगा लेती हूँ, क्योंकि जब पोछा लगा लूँगी तभी मेरा काम पूरा फाइनल होगा। जब तक फ़ोन है फ़ो मतलब जब तक मैं पोछा ना लगा लूँ ना, <laughs> मैं कुछ भी बोल रही हूँ तो मैं जब तक पोछा ना लगा लूँ तब तक मेरा काम मतलब मुझे ऐसा लगता नहीं कि मेरा काम ख़त्म हुआ है। और कल मैंने कुछ भी नहीं किया था, सच में कुछ भी नहीं किया था, सिर्फ़ पूजा पाठ भी मेरी सास ने और मेरे बच्चों ने किया था। और मुझे सिर्फ़ कर मतलब <laughs> यही सारा डस्टिंग करना था और बाकी कुछ भी नहीं करना था। खाना भी मेरी जेठानी ने बना के दे दिया था तो फिर भी मुझे यहाँ पे देखिए डेढ़ बज गया था। तो जब मैं पोछा लगा रही थी तो बच्चे तब आए वहाँ मतलब मेरे घर पे तो फिर भी जैसे ही बच्चे आए ना, वैसे ही किसी ने बुला लिया। तो यहाँ मैं पोछा लगा रही थी, मैंने सोचा कि पोछा लगा लेती हूँ, क्योंकि बच्चों का भी वेट कर रही थी कि बच्चे आएँगे तो फिर घर गंदा कर देंगे, बाहर से आएँगे, उन लोग कपड़ा चेंज करेंगे, यहाँ वहाँ बिखेरेंगे। तो मैंने सोचा सब आ जाते हैं, उसके बाद मैं पोछा लगाऊँगी। लेकिन उन लोग आए और फिर तुरंत ही किसी और का फ़ोन आने लग गया कि नहीं अपने बच्चों को भेजो। तो फिर मतलब मेरी बेटी आई और फिर चले गई। लास्ट में उन लोग खाली होके अढ़ाई बजे के लगभग मतलब टू थर्टी पे उन लोग घर पे आई थी। तो यहाँ मैं पोछा लगा रही थी, तभी उसने बेल लगाया और वो आ गई और कैमरा चालू था तो वो दिख भी गई। तो यहाँ पे वो सब जो भी पाई थी वो सब रखने के लिए सिर्फ आई थी और किसी ने और भी बुला लिया, तो वो सब मुझे दे दी और दे मैंने रख दिया और रख के फिर वो चली गई। तो मैंने सोचा कि अब मैं काम कर लेती हूँ, अब मैं नहीं वेट करूँगी, अब मैं पोछा वोछा लगा के मैं भी अब आराम करूँगी, क्योंकि मैं फ़ोन पे बात करते करते मैं भी एकदम बहुत थक गई थी। तो उन लोगों का सामान सब उठा के मैंने वहाँ पे रखा और फिर मेरा जो काम है मैं अपने काम को निपटा के मैं फिर खाली उली हो गई। फिर उसके बाद में मैं जाके लेट गई तो उन लोग आए अढ़ाई बजे के लगभग और फिर उसके बाद में मैंने मतलब मैंने किया आराम। और आप लोगों को आज की वीडियो मेरी कैसी लगी और आप लोगों ने रामनवमी में क्या क्या किया मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जब से मेरे हस्बैंड ने मुझे ये गैजेट ला के दे दिया है ना तो काम मुझे बहुत ज़्यादा आसान पड़ गया है मतलब बहुत हेल्प हो जाती है इससे मोप करके। और मैं रोज़ाना इसी से मोप नहीं करती हूँ, हफ़्ते में एक दो दिन मतलब हाथ से भी लगा देती हूँ, ये रहता है तो फिर भी, लेकिन इसे अच्छे से मतलब मोप हो जाता है, घर में अच्छे से पोछा लग भी जाता है। तो यहाँ पे मैंने पोछा भी लगा दिया और सारा काम भी मतलब किचन का भी काम मैंने निपटा दिया। अब मैं करूँगी उसके बाद <laughs> आराम। और मैंने खाना नहीं खाया था सुबह से, तो अब मैं बैठ गई हूँ खाना खाने और फ़ोन भी आया था क्योंकि काम ये एक वाले मोबाइल से जो मेरे दूसरे वाले मोबाइल से वो कैमरे का काम करता है और ये जो दूसरा मोबाइल है इससे मैं सबसे बातें करती हूँ क्योंकि बातें भी ज़रूरी है सबसे करना। फैमिली है, फैमिली मेम्बर से बात ना करो तो फिर बुरा मान जाते हैं सभी, इसीलिए टाइम टू टाइम <laughs> बात भी करना पड़ता है मुझे और मेरा वीडियो भी संभालना पड़ता है, मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है मुझे। तो आप लोग भी आ, मैं जब आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रही हूँ तो प्लीज़ आप लोग भी पूरी सपोर्ट कीजिए और मेरे वीडियो को बिना स्किप किए देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए। तो यहाँ पे रिद्धि सिद्धि आ गई हैं और कपड़ा वगैरह चेंज उन लोगों ने कर लिया और यहाँ पे उन लोग अपना गिफ्ट पूरा बैठ के देख रही हैं कौन सा रिद्धि का है, ये सिद्धि का है, और अपने पैसे को काउंट करके उन लोग अपने पर्स में रख रही हैं। तो बच्चे लोगों का यही होता है ना कि मतलब हाँ आज मैंने मतलब ये सब पाया ये वो, तो बच्चों की मेरे एक्साइटमेंट। और आप लोगों की आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में एक नए व्लॉग के साथ। तब तक अपना रखिएगा खूब सारा ध्यान। लव you, bye bye दोस्तों। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और ये वाली नेकलेस ना मैं ले ली और मुझे बहुत पसंद आई।